Hello students, how are you all? I hope you all are fine. Today we are going to talk about assignment related talks, okay? Assignment से रिलेटेड बातचीत करेंगे। ये आपका फर्स्ट Assignment है जो आपको अच्छे से अपने Assignment नोटबुक में लिखना है। कहाँ लिखोगे? Assignment नोटबुक में। और आप अपने Assignment नोटबुक सब अच्छे से रखोगे। ये आपका फर्स्ट Assignment टेन मार्क्स का है। ये आपके कंप्यूटर का Assignment है। किस चीज़ का Assignment है बच्चों? कंप्यूटर का। अभी देखो, मैं आपको हर एक क्वेश्चन एक्सप्लेन कर रही हूँ तो उसे प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा और अच्छे से लिखिएगा अपने Assignment नोटबुक में, कंप्यूटर के Assignment नोटबुक में। चलो question number one, what is computer? Draw and colour all the parts of computer and write about it. तो आपको पहले क्या करना है, कंप्यूटर क्या है उसके बारे में बताना है। क्या कंप्यूटर क्या है, फिर पहले आप बताओगे व्हाट इज़ कंप्यूटर, तो उसमें आप आंसर लिखोगे ना, computer is an electronic machine and all लिखोगे, ठीक है। फिर उसको ड्रॉ करोगे, फिर हर पार्ट को जैसे कि माउस, मॉनिटर, कीबोर्ड है ना, ये सब आप ड्रॉ करोगे, फिर उसको कलर करोगे और उसका नाम भी लिखोगे। तो क्वेश्चन नंबर वन क्लियर है। आपको क्या करना है, कंप्यूटर को ड्रॉ करना है, उसके बारे में लिखना भी है। फिर देखो क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में आपको क्या करना है, टेन शॉर्टकट की यूज़ लिखना है। कीबोर्ड में जो टेन शॉर्टकट की होते हैं ना, जैसे कंट्रोल प्लस अंडू के लिए होता है, कट के लिए होता है, कॉपी पेस्ट के लिए कंट्रोल प्लस हम यूज़ करते हैं, बोल्ड के लिए कंट्रोल प्लस बी यूज़ करते हैं, अंडरलाइन के लिए कंट्रोल प्लस यू करते हैं। उस तरह से आपको टेन शॉर्टकट कीज़ लिखने हैं, ठीक है। कितने? टेन शॉर्टकट की। अभी देखो क्वेश्चन नंबर थ्री, आपको क्या करना है, कंप्यूटर के एप्लीकेशंस होते हैं ना, जैसे कि एम एस वर्ड, एक्सेल, वो सब के बारे में लिखना है, सबके नाम लिखना है और उसमें से कोई भी एक एप्लीकेशन के बारे में आप डिटेल में समझाओगे। जैसे कि आप एक्सेल समझा रहे हो तो एक्सेल में होता क्या है, किस लिए यूज़ होता है, वो सब लिखोगे। अगर आप पावर पॉइंट के बारे में समझा रहे हो तो उसका लिखना है, यूजेस लिखना है, वो होता क्या है, है ना, वो सब लिखना है। होप आपको ये तीनों क्वेश्चन समझ में आ गया हो। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या करना है, कंप्यूटर को पहले तो बताना है कंप्यूटर क्या होता है, फिर उसका ड्राइंग करना है, ठीक है। फिर सेकंड क्वेश्चन में क्या टेन शॉर्टकट की बताना है, जैसे कि बोल्ड करने का कौन सा है तो कंट्रोल प्लस बी होता है, कलर करने का, इटैलिक करने का, अलग अलग शॉर्टकट कीज़ होते हैं ना, तो आपको कोई भी टेन के बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको एप्लीकेशन से रिलेटेड बताना है। पहले तो आपको सब एप्लीकेशंस के नाम लिखने हैं, ठीक है। फिर बाद में क्या करना है, पहले तो एप्लीकेशन के बारे में लिखोगे, फिर उसके कोई भी एक एप्लीकेशन को समझाओगे, जैसे एम एस वर्ड को समझा रहे हो या फिर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को, किसी से भी रिलेटेड एक टॉपिक को एक्सप्लेन करना है। और ये सब आप कहाँ लिखोगे, Assignment नोटबुक में, ठीक है। होप ये वीडियो आपको समझ में आया हो। Thank you for watching and listening the video.